हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज आपसे बात करूँगी अडेनियम को अच्छी सी शेप कैसे दें, खूबसूरत कैसे बनाएँ अपने अडेनियम्स को, ताकि वो Bonsai जैसे दिखें और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर आए। तो देखिए, मैं आपको शुरुआत करती हूँ, आपको ये दिखा रही हूँ। देखिए, इसके ये लंबे लंबे पत्ते से हैं, देखिए लंबे लंबी ब्रांचेस सी हैं और इसकी लंबी लंबी ब्रांचेस हैं, है ना। ऐसा नॉर्मल ऐसे ग्रो करता है कई लोग, और कई तो ऐसा लगाते हैं अडेनियम्स कि वो चार चार फीट ऊँचे हो जाते हैं, उनकी ब्रांचेस इतनी ऊँची ऊँची हो जाती हैं, वो फिर ना ज़्यादा वो पेड़ लगने लग जाता है उसको, Bonsai और उसको आर्टिस्टिक सी शेप नहीं आती है उस एडेनियम में। तो इसके लिए हम क्या करें उसकी बात करते हैं आज। अब आप देखिए, वो वाला एडेनियम आपको दिखाया था और ये एडेनियम दिखा रही हूँ, तो आपको कंपैरिजन में पता चल रहा होगा उसमें लंबी लंबी सी ब्रांचेस थी, हर ब्रांच के ऊपर थोड़े से फ्लावर खिलते, उसका जो Bonsai जैसी शेप नहीं आ रही थी। ये वाला देखिए, इसकी भी अलग आ रही है। अगर मैं इसकी ब्रांचेस बड़ी होने देती, तीन तीन फीट की, चार चार फीट की हो जाती, तो हो सकता है फ्लावर उन लंबी ब्रांचेस में दो चार पांच ज़्यादा भी आ जाते। लेकिन हमें अपने एडेनियम को सुंदर कैसे बनाना है, आज हम इस पे बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ एडेनियम को सुंदर बनाने की ये होती है कि एडेनियम को आप कभी भी गहरे गमले में नहीं लगाएंगे। बहुत जगह पे मैंने देखा है लोग अडेनियम्स को नॉर्मल जो हमारे बारह इंच के गमले हैं या जो छः नौ इंच के गमले हैं, और कई लोग तो सोलह सोलह इंच के गमले में बड़े वाले जो कुंडे आते हैं ना गहरे एकदम, उनमें लगा देते हैं। तो ये एडेनियम की खूबसूरती को मार देता है अगर आप इसको गहरे गमले में लगाएंगे। एडेनियम को मैक्सिमम चार इंच से ज़्यादा गहरे गमले में कभी भी नहीं लगाना चाहिए। इसकी खूबसूरती के लिए फर्स्ट स्टेप ये है। तो गहरे गमले में नहीं लगाना है इसको, हमें शैलो में लगाना है। तो उसके लिए हमें एक चीज़ करनी पड़ती है, जब भी हम एडेनियम को बाजार से खरीद के लाएं तो क्या करना होता है कि एडेनियम जैसे जब हम बाजार से लाते हैं तो वो जो होते हैं, देखिए जब हम खरीद के लाते हैं ना तो वो ऐसे होते हैं, ऐसे लंबे लंबे नीचे से। और कई बार देखिए इसकी मैंने ये ब्रांच छोटी मोटी काटी हुई है नीचे से, ये दिख रही है आपको ये वाली, ये ब्रांच, ये ब्रांच काटी हुई है। ऐसे अगर ये नहीं काटो तो ऐसे लंबी लंबी, ये चीज़ बड़ी लंबी लंबी ऐसे गमलों में लगे हुए आएंगे और ये बड़ी लंबी लंबी होती हैं ये चीज़ें। तो उसको क्या है कि शुरू में इनिशियली तो आप इस गमले में लगा रहने दें, अगर इतना सा पौधा है तो, छोटा सा पौधा है तो इनिशियली चलने दें आप कि ऐसे में चलने, ऐसे में लगा दें जैसे मैंने लगाया हुआ है। लेकिन जब बाद में ये पौधा आपका इतना बड़ा के करीब हो जाए, इतना बड़ा, चार पाँच महीने लगा रहने देंगे और ऐसी स्टेज में इसको हम N P K nineteen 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 देंगे ताकि थोड़ा सा बड़ा हो पौधा। तो बड़ा होने के बाद जब ये इतना बड़ा हो जाएगा ना हमारा पौधा, इतना अच्छा अच्छी तरह स्टेब्लिश हो जाएगा, ये चीज़ भी थोड़ी सी ऐसे मोटी हो जाएगी। वैसे इतनी स्टेज में भी लोग कर लेते हैं, लेकिन मैं क्योंकि सेफ बताना चाह रही हूँ आपको, इसलिए कह रही हूँ कि इतने छोटे में ना करें। कई मेरे भी इतने छोटे में करने से खराब हुए हैं, तो मैं बड़ों में ही करती हूँ अब। तो जब ये पौधा थोड़ा इतना हो जाए, समझ लो आप आठ नौ इंच तक का हो जाए, दस इंच तक का बड़ा हो जाए और अच्छी तरह फैल जाए, तब हमें क्या करना होता है कि ये नीचे जो है ना, ये थोड़ी सी मेन जड़ है, ये जड़ ही है जो पूरा वाइट पोर्शन दिख रहा है ना, ये सारी जड़ है। तो हमें नीचे से यहाँ से इसको चाकू से ऐसे काट देंगे। ये हमें लंबा नहीं चाहिए, हमें ये चाहिए कि बस इतना हो, गहरा नहीं हो ज़्यादा। अभी मैं इसको अभी नहीं कर रही हूँ, वैसे सर्दियाँ थी इसलिए भी नहीं किया। जब ये गर्मी में अब थोड़ा ग्रोथ पकड़ेगा तो हो सकता है मैं इसको जुलाई अगस्त तक इसमें करूँ ये काम। सितंबर में अच्छा रहता है ये काम करना। अगर अभी फरवरी में कर लें, मार्च में कर लें, मतलब गर्मी गर्मी कर लें, या फिर इसको सितंबर में करें जब बारिश वारिश ख़त्म हो जाए। तो यहाँ से इसको ऐसे फ्लैट काट दें चाकू से, एकदम बिल्कुल ऐसे ऐसे काट दें दो टुकड़ों में। फिर क्या होगा कि फिर उसके ऊपर नीचे आप पूरा फंजीसाइड लगा दें। जब कटे हुए हिस्से के नीचे, जो कट के ऐसे काट देंगे ना दो हिस्सों में, कटे हुए हिस्से पे फंजीसाइड लगा दें और किनारे किनारे पे थोड़ा सा आ, वो लगा दें रूटिंग हार्मोन, और उसको दोबारा से ऐसे करके अपने पौधे को लगा दें ऐसे। तो उससे क्या होगा कि हमें जब अडेनियम की जड़ यूँ नीची लंबी चल जाती रहती है ना जड़, तो वो चौड़ाई में नहीं बढ़ता है। तो हमें चाहिए कि हमारा अडेनियम का ये इस हिस्से को कहते हैं कॉडेक्स, ये बड़ा हो, चौड़ा हो। तो उसके लिए जड़ को हमने नीचे से जैसे काट दिया तो वो नीचे लंबी नहीं जाएगी, छोटी छोटी जड़ें साइड में निकल के खाना ले लेंगी और हमारा मेन जो चीज़ है वो ऐसे चौड़ी होती चली जाएगी। तो अडेनियम को ऐसे लंबाई में नहीं रखते हैं, उसको कट करके एक तो चपटा कर देते हैं नीचे से, सबसे बड़ी चीज़ ये है। उसके बाद और जड़ें आ जाएँगी जब आपने वो काट दी ना, उसके बाद, और थोड़ी थोड़ी जड़ें छोड़ दें, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं काटें, साइड की पतली पतली थोड़ी जड़ें छोड़ दें ताकि वो ग्रो होके वो खाद लेने का काम करने लग जाए। तो सुंदर बनाने का एक स्टेप ये हो गया अडेनियम का कि जब वो आठ दस इंच लंबा हो जाए तो नीचे से उसको जड़ों को फ्लैट कर दें उसकी। फिर नौ इंच, अब छः, आपने कहा चार इंच के गमले में क्यों कह रही हूँ, चार इंच के जैसे नीचे से हमने फ्लैट कर दिया, फिर हमने इसको चार इंच के गमले में लगा दिया, तो इसकी जो नई जड़ें निकलेंगी ना वो फिर बहुत बड़ी नहीं निकलेंगी, वो साइड में फैलेंगी, ऐसे साइड में फैलेंगी। और आपके अडेनियम को देखिए जैसे ये फैल रही हैं, ऐसे साइड में जाएँगी वो जड़ें ऐसे, यहाँ पे ये देखिए दिख रही हैं आपको, ये ऐसे साइड में जाएँगी और आपका अडेनियम को खाना देंगी और अडेनियम मोटाई में बढ़ेगा।
तो ये सबसे बड़ी खूबसूरती होती है। दूसरी चीज़, जब आपकी लंबी लंबी ब्रांचेस आने लग जाती हैं अगस्त में, सितंबर में बड़ी बड़ी ब्रांचेस, तो उनको मतलब अगस्त, जुलाई, अगस्त वगैरह में, तो सितंबर में क्योंकि सर्दियों में आपके पौधे को डोरमेंसी में जाना होता है, उसका भार भी हमें हल्का करना होता है। जितनी ज़्यादा ब्रांचेस होंगी उतनी ठंड में ज़्यादा ख़राब होंगी वो ब्रांचेस, और आपके अडेनियम में आगे ही डोरमेंसी में है तो अपना बचाव करने की स्थिति में नहीं होता है। कोई सोया हुआ इंसान होता है उसको कोई मार सकता है ना आसानी से, तो ये सर्दी में सोए हुए होते हैं, तो इसलिए इनकी ब्रांचेस सितंबर में काटना। ये देखिए, ये मैंने कटिंग करी हुई है, आपको दिख रही होगी, ये कटिंग करी है और उससे बुशी भी होता है। ये कटिंग करी है, नीचे से देखिए दो ब्रांचेस निकल रही हैं, ये एक ही साइड में है लेकिन दो निकल रही हैं। ये देखिए यहाँ मैंने ये कटिंग करी है, ये तो ये दो ब्रांचेस निकल रही हैं। तो दो डबल फायदे होते हैं उससे। आपका पौधा नीचे से कॉर्डेक्स मोटा, पौधा यूं फैलेगा और जितनी ब्रांचेस होंगी उतने ज्यादा फूल आएंगे। तो ये तीसरी चीज ये हो गई कि आपने अडेनियम को सितंबर में आपको कटिंग कर देनी है। और एक नेक्स्ट स्टेप आपके अडेनियम को सुंदर बनाने के लिए ये है कि जब भी आप अपने अडेनियम की रीपॉटिंग करें, आपको लगा कि ये बहुत ज़्यादा, अभी मैंने रीपॉटिंग की वीडियो भी डाली थी, आप वो भी देख सकते हैं ताकि आपको पता चले कि किस तरह से रिपॉट करना है आपको अपने अडेनियम को। तो वो तो प्रोसीजर आप उसमें देख लेंगे। और रिपॉट करते समय एक और काम करना है सुंदर बनाने के लिए, वो दिखाती हूँ मैं आपको। तो देखिए जैसे ये है, ये अडेनियम मैंने रिपोर्ट किया था, तो रिपोर्टिंग की वीडियो भी डाली थी। तो हर बार जब आप अपने अडेनियम को रिपोर्ट करें तो थोड़ा सा ऊपर निकाल दें मिट्टी के। ये दिख रहा है आपको, पहले जब ये दूसरे गमले में लगा हुआ था तो ये यहाँ तक मिट्टी में दबा हुआ था। फिर जब हम मैंने इसको रिपोर्ट किया तो ये एक इंच डेढ़ इंच ऊपर उठा दिया अपने पौधे को। देखा आपको ये दिख रहा है, एक डेढ़ इंच ऊपर उठा दिया। तो जब भी आप अपने अडेनियम को रिपोर्ट करें, देखिए कितने शैलो में लगाया हुआ है ये, रिपोर्ट करें और देखिए पत्तियां वगैरह आने लग गई हैं अब इस, ये इसकी ब्रांच जो है ये देखिए ये आने लग गई पत्तियां, है ना। तो इसको क्या है कि ऊपर उठा दें, तो जितना आप ऊपर उठाते जाएंगे उतना आपका पौधा ज्यादा खूबसूरत, ये जो है ना ये ये जड़ों की शेप ऊपर उठाते जाएंगे और खूबसूरत होती जाएगी। तो ये फ्रेंड्स कुछ पॉइंट्स थे जो आप फॉलो करके अपने पौधे पे जिनको यूज करके आप अपने अडेनियम को ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.